पिछले अपते में इंस्टाग्राम में पूछा था कि मैं रिव्यू करूं क्या मतलब कोई भी चीज सीरीज हो या शाट फिल्म कोई भी तुम लोग ने हां बोला तो ये लिजी इस वीडियो में जो गुच्छी भी बोला हूं है वो एक तो मेरा उपिनियन है नहीं तो वो पड़ा इसको सो आज हम लोग रिव्यो करने वाले हैं लाखो में एक सीजन टू का सीजन टू आने से पहले ही ना मेरे को एक्साइट्मेंट बहुत था क्यूंकि सीजन बहुत अच्छा था ऐसे बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूं मुझे बहुत पसंद आया सीजन और नेक्स प्लेस फॉर आईट के पड़ाई मुझे क्यों पसंद आया मेरे जिंदगी सब बहुत सिमिलर था इतने प्रेजर नहीं थी और इंजिनेरिंग मैंने खुछ से चूस किया फिर भी मैंने लोगों को देखा है जो इतना प्रेजर लेते हैं उस पड़ाई में या मतलब 11th 12th में जो लोग पूरा सीरियस थे और मैंने भी मतलब 11th 12th किया अंद्रप्रदेश में ता तो मुझे पता है जो प्रेजर वहां डाला जाता है पेरेंटल प्रेजर हो या जो कोचिंग वाले डालते हैं सब कुछ देखा है हर एक छोटी चीज दो दिखाय गया था उसमें वहार चीज में रिलेट कर पारा था क्योंकि बहुत क्रेजी ओ वर्ड मां बता रहो हूं हूं तुम लोग को लग रहा हूँ ये नर्ड लो क्या कर रहे होंगे ये पड़ा हूं बहुत क्रेजी नबता रहो हूं थोड़ा सा नॉस्टाल्जिक फील किया मतलब पुरानी आद यह होगा अभी भी कॉमडी है उसमें बट वो स्टोरी जो है वो सीरियस स्टोरी है उसको मतलब कहीं डिरेल करने नहीं दिया कहीं ये मजाक वजाक उसा के बहुत साही था मुझे लगा कि ऐसा राइटर इस्टैबलिश होना चाहते थे इसमें कुरोस तो यू ब्रो वो दिखाया गया था उसमें तो बंदा था यह मतलब मतलब यह टीचर कुछ सेंट्रिक कुछ होगा मैंने सोचा फिर ट्रेलर देखा ऐसे बहुत सारे मुवीज या सीरीस होंगे जिसमें तुम ट्रेलर में एक चीज़ देखते हो जिससे देखके तुम एक्जाइट होते होते और यहां तुम लोग को नहीं मिलेगा फॉर एग्जमपल अ कबाली मुवी ले लो सौरी अगर कोई रजनीगान फैन है बट अ बट एट रग्टर एक्जमपल क्यूंकि कबाली मुवी में के ट्रेलर में दिखाया गया तो पूरा प्रमोशन्स में दिखाया गया था कि यार यह एक प्रॉपर रजनीकांत मसालेदार मुवी होने वाला है, बट इट वोज ए एमोशनल मुवी, I love the movie, बट प्रमोशन जो ट्रेलर और मुवी का जो डिफरेंस है, वो चीज की बात कर रहा हूँ, वैसे नहीं था यह, जो ट्रेलर में तुम लोग जो एमोशन्स फील करते हो, सारी एमोशन्स तुम्हें पूरे सीरीज में मिलेंगे तुम्हें, I loved it, इसमें बहुत रियाल्टी दिखाया गया है, देखो पहली बार जब मैं देखा सीजन टू, मुझे लगा कि सीजन 1 मुझे भैतर लगा सीजन 2 से, सीजन 2 वस गुड बट वैसे करके, अभी मैंने सीजन 2 दूसरी बार देखा है, अब मुझे लगने लगा कि सीजन 2 भैतर था सीजन 1 से, not only because of the budget वो लोग ने जो complexity दिखाया इसमें season 1 में वो एक student की कहानी एक student की कहानी में तुमें मतलब possibilities भी ना बहुत कम है जो complex issues होते हैं जिसमें बो गलत रहता भी नहीं है बट उसे जेलना पड़ता है वो situation को वो चीज़े season 1 में हाँ अच्छे है बट कम season 2 में it was more about a doctor, उसकी personal life का थोड़ा बहुत उसकी professional life में जो pressures and issues है और उसकी political issues जो politicians या इसके वज़े से एक doctor की जिन्दगी में होता है और मैं इतना excited हूँ क्योंकि मुझे वो चीज़ बहुत अच्छा लगा मैं actually इसे करने से बहले मैं दूसरी बार देखा था मैंने अपी इसलिए और इतना excited दिख रहो हूँ मतलब एक घंटे बाद जब मैं edit कर रहो हूँ इतना excited नहीं रहोँगा बट अगे इंट वस वेरी गुड अगर तुम season 1 देखे और season 2 देखना चाहते हो इस वेरी गुड आइडिया या season 2 तुम डिरेक्ली देखना चाहते हो फिर भी इस वेरी गुड आइडिया कि season 1 और season 2 में कोई लिंक नहीं है मैं पहले सोचा कि उसमें लिंक होगा और इस चीज कोर थोड़ा आगे लेके जाएंगे जनरली जो मतलब जनरली कोई series में भी होता ना कि एक कहानी आता एक पूरा series में फिर उसके बाद उसी को continue करते रहते हैं बट इस वस वेरी गुड I recommend you guys to see this Amazon Prime है कई और से भी तुमें मिले तो देख लेना बट देखना ज़रू जो लोग समझते हैं कि डॉक्टर के जिंदगी में इतने ही problems हो सकते हैं It was totally into that world तो यह थी वीडियो comment करो तुमें वीडियो कैसा लगा क्यूंकि एक experiment type है तुम लोग को पसंद आया कैसा लगा बताओ मेरे को कुछ changes करना है तो बताओ क्यूंकि मैं यह reviews थोड़ा जल्दी करने वाला हूँ क्यूंकि मैंने बहुत चारी सीरीज और मतलब चीजे देख रहा हूँ मैं आजकल तो मैं यह review करूँ तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो शेर करो comment करो subscribe करो बेल लाइक एंदा बाना मत बुलना और मिलते अगले वीडियो इंस्टाग्राम या सेकंड चानल के वीडियो में हाकूनामा टाटा ट्ड़ा और अगर वीडियो यहां तक देख रहो थैंक्यू, थैंक्यू वेरी मच hashtag boo review डाल देना comment में और तुम बताओ मैं कोई और चीज देखूँ या किसी के बार में रिव्यू कराना चाहते हो बोलो महम करें यार, क्या बात कर रहा हूँ bye